कोवीड नाइनटीन एम जार्खन सरकार की गाइडलाइन का पालन करते वे जार्खन समय धनबाद में ईद मिलाद दुनभी का पर्व सादगी के साथ मनाया जा रहा है धनबाद के पंचायत दरीदा बस्ती उपर टोला मदिना मस्जिद रोड में जुलूस इस बार नहीं निकाला जा रहा है वहीं पंचायत समयती के राजव अनसारी ने मीडिया को बताया कि हजरत महम्मद साहब के जनम दिन को पर्व के रूप में मनाया जाता है ये मुस्लिम का सबसे बड़ा पर्व माना जाता है इस पर्व को बारा फफात या एद मिलाद नबी कहते हैं इस मौके पर मुस्लिम समुदाए के लोग रात भर मस्जिदों में अबादत करते हैं और जलसा का भी आयोजन करते हैं इसमें मौमद साहब की शान में नजम पड़े जाते हैं मस्जिद इवम घरों में कुरान को खास तोर पर पड़ा जाता है पेगांबर मौमद का जन्म अरब के शहर मक्का में 570 रिस्वी में हुआ था मौमद साहब आकरी नभी हैं इसलामिक कैलेंडर के तीसरे मेने की बारवी तारीक को पड़ता है रभी अवल की बारवी तारीक को ही मौमद साहब का जन्म हुआ था इसलिए मुसलिम समुदाई के लोग इस दिन बड़े ही धुमधाम के साथ मनाते हैं वहीं आज कई लोग मस्जिद में नमाज अदा कर सादगी के साथ ये पर्व मना रहे हैं गली महलों को अच्छे तरह से सजाया गया है रंग मिरंगे लाइट्स मजदिरों के मिनारों को चार चांद दगा रहे हैं जंडों से महलों की खूपसूर्ती देखती बन रही है चोड़ी चोड़ी बच्चे कुर्टा पाइजामा पहन कर ईद मिलादु नभी पर्व की शोभा बढ़ा रहे हैं वहीं घर में महिलाएं तरह तरह के पकवानें बनाने में वैस्त है नाते म मुस्तफा का खूप खूप एत्माम हो रहा है महीं इस मौके पर दिलदार अंसारी रियावद्दीन अंसारी आसिफ अंसारी मुक्य रूप से उपस्तित थे अज हम इद मिलादुन नभी का जिसन बना रहे हैं उसके कारण आज हमारे एक्ताओ के है क्वालिटी ओवन फ्रेश जो बच्चों की सिहत से करे प्यार वो क्वालिटी ब्रेट से कैसे करे इनकार हमारा पता है आरा मोड रेलवेगेट नमबर एक धनबाद मोबाइल नमबर 7004067520